नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Mission Study पर। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम निरुक्तकार यास्क का जीवन परिचय पढ़ेंगे। चलिए मित्रों, वीडियो शुरू करते हैं। निरुक्तकार यास्क निरुक्तकार यास्क का पूरा नाम। निरुक्तकार यास्क का पूरा नाम है यास्क। इनका जन्म है तो इनका जन्म महाभारत काल के पूर्व शांति पर्व अध्याय के 342 का संदर्भ। महाकवि यास्क का जन्म हमें महाभारत काल के पूर्व शांति पूर्व अध्याय में 342 में मिलता है। निरुक्तकार यास्क का युग, तो निरुक्तकार यास्क का युग वैदिक काल के अंतिम वर्षों को माना जाता है। क्षेत्र, निरुक्तकार यास्क का क्षेत्र भारतीय उपमहाद्वीप को माना जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप निरुक्तकार यास्क का क्षेत्र कहा गया है। निरुक्तकार यास्क की मुख्य रुचियां, निरुक्तकार यास्क की मुख्य रुचियां हैं संस्कृत व्याकरण। जैसे हम सभी की कोई ना कोई हॉबी होती है, उसी प्रकार महाकवि यास्क की भी कुछ हॉबीज थी, तो उनकी हॉबी है संस्कृत व्याकरण। संस्कृत व्याकरण में वे अपनी विशेष रुचि रखते थे। उल्लेखनीय विचार, महाकवि यास्क का उल्लेखनीय विचार प्राचीन सुव्यवस्थित व्याकरणकर्ताओं में से एक। मुख्य कृतियां निरुक्त, मुख्य कृतियां हैं निरुक्तकार यास्क की निरुक्त। चूंकि मैं हर बार निरुक्त का नाम ले रही हूँ तो आपको बता दूं इनकी कृति है निरुक्त, तो इसलिए इनको निरुक्तकार भी कहा जाता है। यास्क के नाम के आगे निरुक्तकार इसलिए लगाया जाता है क्योंकि यह इनकी प्रसिद्धि थी, निरुक्त उनकी प्रसिद्धि थी, इसलिए इनका नाम निरुक्तकार यास्क के नाम से संबोधन किया गया है। निरुक्तकार यास्क का परिचय। यास्क निरुक्त के प्राचीन कालिक ख्याति प्राप्त रचयिता थे। यास्क जो थे वो निरुक्त के प्राचीन कालिक ख्याति प्राप्त रचयिता थे। निरुक्त की गणना छह वेदांगों में होती है। इस निरुक्त की जो गणना है वे निरुक्त की गणना छह वेदांगों में होती है। व्याकरण शास्त्र में निरुक्त का बड़ा महत्व है। यास्क का काल अनिश्चित है, किंतु वह यशस्वी व्याकरण पाणिनि का पूर्वकालिक माना जाता है। यास्क जो है वह यशस्वी व्याकरण पाणिनि के पूर्वकालिक माने जाते हैं। यास्क ने पहले निघंटु नामक वैदिक शब्दकोश तैयार किया था।
यास्क ने, निरुक्तकार यास्क ने पहले निघंटु नामक वैदिक शब्दकोश तैयार किया था। निरुक्त उसी का विशेषण है। पहले उन्होंने निघंटु का शब्दकोश तैयार किया, उसके बाद उन्होंने निरुक्त का विशेषण तैयार किया। निघंटु और निरुक्त की विषय की समानता के कारण ही सायण आचार्य ने अपने ऋग्वेद भाष्य में निघंटु को ही निरुक्त माना था। अब निघंटु और निरुक्त की विषय की समानता के कारण, इनके विषय की जो समानता है, इन्हीं के कारण सायण आचार्य ने अपने ऋग्वेद भाष्य में, सायण आचार्य का अपना भाष्य है ऋग्वेद भाष्य, ऋग्वेद भाष्य में उन्होंने निघंटु को ही निरुक्त माना था। मित्रों, ये यूजीसी नेट के एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि सायण आचार्य ने किसको निघंटु को ही निरुक्त माना है। यह प्रश्न पूछा जाता है कि किस आचार्य ने निघंटु को ही निरुक्त माना है, तो आपका जवाब होना चाहिए कि सायण आचार्य ने ही निघंटु को ही निरुक्त माना है। यास्क वैदिक संज्ञाओं के एक प्रसिद्ध व्युत्पत्तिकार एवं व्याकरण थे। यास्क जो थे वे वैदिक संज्ञाओं के एक प्रसिद्ध व्युत्पत्तिकार एवं व्याकरण थे। इनका समय महाभारत काल के पूर्व का था। यास्क का जो समय है वे महाभारत काल के पूर्व का था। तभी इनके जन्म के संबंध में कहा गया है कि महाभारत में जैसे 18 पर्व होते हैं, महाभारत में कितने अध्याय हैं? महाभारत में 18 अध्याय हैं, 18 पर्व हैं, जिसमें शांति पर्व के 342 नंबर संदर्भ में महाकवि यास्क का जन्म बताया गया है। तो जैसे कि इनका समय महाभारत काल के पूर्व का था। शांति पर्व अध्याय 342 का संदर्भ जिसमें प्रमाण है। इन्हें निरुक्तकार कहा गया है। महाकवि यास्क को निरुक्तकार भी कहा गया है। निरुक्त को तीसरा वेदांग माना जाता है। अब निरुक्त को जो है तीसरा वेदांग माना जाता है। वेदांग जो होते हैं वह छह वेदांग होते हैं, षड वेदांग होते हैं। ये एग्जाम बहुत सॉरी ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है षड वेदांग, जिसमें षड वेदांग कौन कौन से होते हैं, जबकि कई पुस्तकों में इसकी जानकारी गलत दी गई है। षड वेदांग होते हैं, पंच वेदांग नहीं होते। कई पुस्तकों में वेदांगों को पांच माना गया है, जबकि वेदांग छह होते हैं। वेदांग इस प्रकार हैं जैसे कि शिक्षा, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, छंद, निरुक्त और ज्योतिष। चूँकि इनके कर्मों का सही नहीं हुआ है तो पहला जो वेदांग है वह है शिक्षा, दूसरा था कल्प, तीसरा था निरुक्त, तीसरा वेदांग है निरुक्त, चौथा व्याकरण, पांचवा छंद, छठा ज्योतिष। ये छह वेदांग है, षड वेदांग हैं। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, छंद और ज्योतिष, ये छह वेदांग माने गए हैं। यास्क ने पहले निघंटु, यास्क ने पहले निघंटु नामक वैदिक शब्दकोश को तैयार किया। निरुक्त उसी का विशेषण है। निघंटु और निरुक्त की विषय समानता को देखते ही सायण आचार्य ने अपने ऋग्वेद भाष्य में निघंटु को ही निरुक्त माना है। व्याकरण शास्त्र में निरुक्त का बहुत महत्व है। यास्क ने शब्दों के चार वर्गों का वर्णन किया है। अब महाकवि यास्क ने शब्दों के चार वर्गों का वर्णन किया है। ये शब्द इस प्रकार हैं। पहला है नाम, दूसरा आख्यात, तीसरा उपसर्ग, चौथा निपात। ये चार शब्द हैं, इनका वर्णन इस प्रकार। नाम का इन्होंने वर्णन किया है कि नाम संज्ञा या मूल रूप, यह नाम है इसका संज्ञा और मूल रूप। दूसरा है आख्यात, आख्यात का होगा क्रिया। तीसरा है उपसर्ग, उपसर्ग। चौथा है निपात। यास्क ने सत्व विद्या से संबंधित दो वर्गों को एक क्रिया, क्रिया या कार्य, भाव, तत्व या जीव, सत्व। इसके बाद सर्वप्रथम इन्होंने क्रिया का वर्णन किया। तो यास्क ने सत्व विद्या से संबंधित दो वर्गों को, एक क्रिया, क्रिया या कार्य और दूसरा तत्व या जीव। इसके बाद सर्वप्रथम इन्होंने क्रिया का वर्णन किया जिसमें भाव क्रिया प्रबल होती है। इन्होंने सर्वप्रथम क्रिया का वर्णन किया जिसमें भाव क्रिया प्रबल होती है, जबकि दूसरी ओर सत्व वस्तु प्रबल होती है। दूसरी ओर कौन सी प्रबल है? तो दूसरी ओर सत्व वस्तु प्रबल होती है। यास्क जो है वह निरुक्त के लेखक हैं, जो शब्द व्युत्पत्ति, शब्द वर्गीकरण व शब्दार्थ विज्ञान पर एक तकनीकी प्रबंध हैं। यास्क को शाकटायन का उत्तराधिकारी माना जाता है। यास्क को शाकटायन का उत्तराधिकारी माना जाता है, जो वेदों के व्याख्यान करता थे। शाकटायन जो थे वे उत्तराधा यास्क के उत्तराधिकारी थे, जबकि वे वेदों के व्याख्यानकर्ता थे। इनका उल्लेख यास्क की रचनाओं में मिलता है। इनका उल्लेख जो है वे यास्क की रचनाओं में मिलता है। निरुक्त में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि कुछ विशेष शब्दों को उनका अर्थ कैसे मिला, विशेषकर वेदों में दिए गए शब्दों को। ये धातुओं, प्रत्ययों व असामान्य शब्द संग्रहों से शब्दों को बनाने के नियम तंत्र से युक्त है।
एक श्लोक है, वर्णागमो वर्ण विपर्यश्च दुअक्षापरो वर्ण विकारोशनाशो धातु सतात थतिशयन योगस्तदुच्यते पंचविध निरुक्तम। अब निरुक्त के तीन कांड हैं। निरुक्त के कितने कांडों में विभाजित है? तो निरुक्त जो है वह तीन कांडों में विभाजित है। इसे तीसरा वेदांग भी कहा गया है। वेदांग छह प्रकार के होते हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, छंद, ज्योतिष और निरुक्त। ये छह प्रकार के वेदांग हैं। इसमें निरुक्त जो है वह तीसरा वेदांग है। निरुक्त के तीन कांड है। निरुक्त तीन भागों में विभाजित है। पहला है निघंटु, दूसरा है निगम, निगम, तीसरा है देवत। तो निगम निरुक्त जो है वह तीन कांडों में विभाजित है, नैघंटुक, नैगम और देवत। इसमें परिशिष्ट सहित कुल चौदह अध्याय हैं। निरुक्त में कुल चौदह अध्याय हैं। यास्क ने शब्दों को धातुज माना है और धातुओं से व्युत्पत्ति करके उनका अर्थ निकाला है। यास्क ने शब्दों को धातुज माना और धातुओं से व्युत्पत्ति करके उनका अर्थ निकाला है। यास्क ने वेद को ब्रह्मा कहा है और उसे इतिहास, ऋचाओं और गाथाओं का समुच्चय माना है। अब महाकवि यास्क ने वेद को ब्रह्मा कहा है। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है कि किस महाकवि, किस निरुक्तकार ने, एक्चुअली तो निरुक्तकार तो एक है कि किस महाकवि ने या फिर किस महर्षि ने वेद को ब्रह्मा कहा है। सो इसका राइट आंसर होगा कि यास्क ने वेद को ब्रह्मा कहा है और इसे इतिहास, ऋचाओं और गाथाओं का समुच्चय माना है। इसी के साथ आज का हमारा यह वीडियो कंप्लीट होता है।